Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath। विद्वानों, अपनी Generalknowledge की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड किए जा सकते हैं। जिस तरह से mechanicalengineering के सब्जेक्ट कंप्लीट हैं, सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप बेसिक से लेकर गेट लेवल एग्जामिनेशन तक कर सकते हैं। इससे पिछली वीडियो में साथियों हमने जाना था अर्थ का इंटरनल स्ट्रक्चर किस प्रकार का होता है। बाहर क्रस्ट होती है, बाहरी परत, उसके नीचे मेंटल होता है और उसके आंतरिक परत जो होती है वो कोर होती है। तो आज जानते हैं कोर के बारे में और इससे आगे रिलेटेड टॉपिक देखेंगे। सीरीज के नेक्स्ट टॉपिक कवर करते हुए चलेंगे। यहाँ पर आप जान लेते हैं कोर जो अंदरूनी हिस्सा होता है। यहाँ कोर की आप हिंदी भी लिख सकते हैं साथियों, आप चाहें तो इस प्रकार स्पेस से आपको बता दिया है, आप यह कोर भी याद रख सकते हैं। कोर को दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है साथियों, अलग अलग। इसमें से कोर में जो इनर कोर है वो सॉलिड हो सकती है, क्योंकि डिटेल स्टडी नहीं है, अनुमान लगाए जाते हैं, तो इसलिए इनर कोर में भी इन सॉलिड स्टेट और आउटर कोर हो सकती है लिक्विड स्टेट में। The earth core lies below the mantle, its thickness may be about चौंतीस सौ सत्तर, three thousand four hundred seventy kilometre. ये मेंटल के नीचे इसकी रेंज है साथियों, और कितनी है, चौंतीस सौ सत्तर किलोमीटर तक। तो इसे आप मान सकते हैं कोर की थिकनेस ये अर्थ थी साथियों, ये अपनी क्रस्ट थी, उसके अंदर की जो लेयर है वो मेंटल है, और जो ये है साथियों इसके कोर के दो हिस्से, इंटरनल आउटर कोर बोल सकते हैं आप। ये कितनी लेंथ है इसकी, कितनी रेंज है साथियों, ये चौंतीस सौ सत्तर किलोमीटर तक मेंटल से नीचे इतनी रेंज है इसकी। आप जो कोर को टच करने वाली है, आप इसे रेडियस भी कह सकते हैं। कोर की रेडियस भी कहीं कहीं आपको मिलता है। The core mainly consist of nickel and ferrous, जो आयरन होता है साथियों, आयरन और निकल से मिलकर बनी हुई होती है, या फिर इसमें बहुतायत मात्रा में निकल और फेरस पाया जाता है। After the mantle the earth density goes on increasing rapidly. यहाँ पर साथियों कोर की तरफ आप जाएंगे तो आपको डेंसिटी जो है अर्थ में मटेरियल है, सब्सटेंस है, उसकी डेंसिटी बहुत तेज़ी से बढ़ती है टुवर्ड सेंटर। आप केंद्र की तरफ जाएंगे या कोर की तरफ जाएंगे। And finally is more than thirteen gram per CC. कितनी हो जाती है साथियों, ये तेरह ग्राम हो जाती है पर क्यूबिक सेंटीमीटर। और यहाँ लगभग तापमान कितना पाता है इसका, तापमान होता है पाँच हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर आपको तापमान मिल सकता है कोर में। अब आप अनुमान लगा सकते हैं हम पृथ्वी के इतना अंदर क्यों आए हैं। चलो आपको बता देते हैं। आपको यहाँ लाने का तात्पर्य है कि इसमें अंदर क्या है और बाहर क्या है, पृथ्वी के क्रस्ट पर क्या है, क्या कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अंदर से बाहर आई हैं, तो उसी की जानकारी के लिए किस प्रकार से क्या हो रहा है स्टडी करते हैं हम, इंटरनल स्ट्रक्चर अर्थ का जानते हैं। The study of the earth interior help us to understand the original rock in the earth crust and their later formation. जो पृथ्वी पर कुछ बाहर चट्टानें मिलती हैं, rocks मिलती हैं, उनका ओरिजिनल फॉर्मेशन किस फॉर्म में था, किस प्रकार से चेंज आता है, क्या इस प्रकार से ये ट्रांसफॉर्म होता है, तो ये सब जानने के लिए, इसको अच्छे से समझने के लिए इसकी इंटरनल स्टडी की जाती है।
जो आपको बाहर चट्टानें नज़र आती हैं, पर्वत नज़र आते हैं, तो ये शुरुआत में कहाँ से आए थे, किस प्रकार आए थे, वो आगे आप सीरीज से जुड़े रहेंगे तो आपको सारे सवालों का जवाब मिलेगा। तो इस प्रकार अब हम रॉक पढ़ने वाले हैं साथियों। rocks क्या होती हैं, जो चट्टानें कहते हैं अपन। तो अब आपने जान लिया है क्या क्या होता है, कितनी रेंज होती है पृथ्वी की और किस प्रकार से इसको क्लासीफाई किया गया है, क्या क्या रीज़न है, कौन कौन सी चीज़ पाई जाती है, कहाँ कितना तापमान होता है, ये सब हमने जान लिया पृथ्वी के बारे में। अब जानते हैं हम चट्टानों के बारे में साथियों। आप एक दूसरे पॉइंट को रिलेट कर पाएंगे, आप कंटिन्यू स्टडी करते रहें, एक के बाद एक पॉइंट क्लियर होते रहेंगे, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और आपका इंटरेस्ट भी बना रहेगा। जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में वो हमने कवर किए। अब जानते हैं rocks के बारे में। rocks क्या होते हैं साथियों, जो चट्टान होती हैं। रॉकों की स्टडी करने से पहले चट्टानें किस प्रकार बनती हैं उनकी स्टडी करने से पहले आपको कुछ Generalknowledge दे देते हैं साथियों एक्स्ट्रा। पृथ्वी के अंदर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो इसमें मोल्टन मटेरियल होते हैं, सब्सटेंस होते हैं साथियों, पिघली हुई मात्रा में, जो मैग्मा कहलाते हैं, और पृथ्वी से बाहर आने पर वही लावा कहलाता है, जो मोल्टन पिघला हुआ मटेरियल सब्सटेंस होता है। तो इसी से चट्टानें बनती हैं साथियों। ये किस फॉर्म में होते हैं, किस प्रकार से बनते हैं, इसी से क्लासीफाई होती हैं चट्टानें। ये सब rocks के क्लासिफिकेशन में हम जानेंगे किस प्रकार की क्या चीज़ें होती हैं। आगे वॉल्केनिक पढ़ेंगे साथियों, ये धमाका होता है किस प्रकार निकलता है, वॉल्केनिक पढ़ेंगे। इस प्रकार एक एक पॉइंट कवर करते चलेंगे। आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप जुड़े रहें और एक एक चीज़ को समझते रहें। उसके बाद आप ये सारी डॉटों को पॉइंट करेंगे तो आपको एक पाथ नज़र आएगा या फिर कॉन्सेप्ट में क्लियरिटी नज़र आने वाली है। Rocks, the solid parts of the earth crust are called rocks. जो सॉलिड पार्ट है साथियों क्रस्ट का, पृथ्वी की बाहरी सतह का सॉलिड पार्ट है वही rocks कहलाता है। Most of the rocks are made up of two और मोर मिनरल्स। ये मिनरल, मिनरल हैं साथियों, उनसे मिलकर बनी होती हैं। दो या इससे अधिक मिनरल्स मिलकर rocks बनाते हैं। Rocks में not always necessarily be hard, हमेशा ऐसा नहीं है कि ये rocks जो हैं हार्ड ही होंगी। In the same type of rocks the proportion of minerals may be different in different areas. आपको सेम टाइप की लगने वाली rocks हैं, उनमें अलग-अलग एरिया में मिनरल जो मिलते हैं इनमें अलग-अलग हो सकते हैं। तो सॉलिड होती हैं rocks हैं जो अभी आपको बताया था किस प्रकार से बाहर आकर बनती हैं, वो सब डिटेल में हम जानेंगे। अभी आप जान लीजिए किस चीज़ को हम यहाँ पर rocks या चट्टान कहकर चल रहे हैं। अब जान लेते हैं साथियों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये rocks हैं साथियों इस प्रकार से, मान लेते हैं पृथ्वी का सरफेस इस प्रकार से है, लेकिन इसमें दूसरी कोई प्लेट आकर टकराती है तो इस प्रकार इसमें टकराव होगा साथियों, तो इनमें कुछ वेरिएशन आ जाते हैं, ऊपर नीचे पहाड़ी नुमा आकृतियां बन जाती हैं, पहाड़ पर्वत बन जाते हैं, चट्टानें इस प्रकार से बहुत ऊंची ऊंची हो जाती हैं, उतार चढ़ाव आते हैं इनमें। तो इनमें साथियों जो इस प्रकार से ऊपर जाता है और एक नीचे हिस्सा जाता है इन चट्टानों का इस प्रकार से, आप देख सकते हैं किस प्रकार से चट्टानें होंगी, ये एंटीक्लाइन कहलाती हैं। और जो निचला भाग है झुका हुआ नीचे की तरफ, ये आपको कॉन्वेक्स नज़र आ रहा है, अपफोल्ड जो ऊपर की तरफ कॉन्वेक्स बन गया है, इसको आप एंटीक्लाइन के नाम से पुकारेंगे। और जो नीचे का हिस्सा बना हुआ है साथियों, इसको आप सिंकलाइन के नाम से पुकारेंगे। जो इमेजिनरी लाइन है जो इनको जोड़ रही है हाईएस्ट पॉइंटों को, उस लाइन को क्रस्ट लाइन नाम से जाना जाता है। ये सब पॉइंट में यहाँ नीचे लिखा हुआ है। A convex upfold in rock is called anticline. The downfold in a rock is called syncline. The imaginary line joining the highest points along the upfold is called crest lines. अभी आपको बता दिया साथियों, ऊपर जो पॉइंट है वो एंटीक्लाइन, नीचे जो पॉइंट है वो है अपने सिंकलाइन, और जो ये लाइन है पॉइंट हाईएस्ट पॉइंटों को इनको जोड़ रही है, जोड़कर चल रही है साथियों, इस लाइन को आप क्रेस्ट लाइन के नाम से जानते हैं, जो कि एक इमेजिनरी लाइन होती है। अब जान लेते हैं classification of rocks on the process of their formation. जो rocks हैं साथियों, चट्टानें हैं, मूलतः एक ही चीज़ की बनी हुई होती हैं, लेकिन इनका जो प्रोसेस है इनको अलग-अलग कर देता है, इनका नाम अलग-अलग कर देता है। तो उसमें से फॉर्मेशन के हिसाब से इनका नामकरण किया जा रहा है। जो इनमें परिवर्तन आया है, किस प्रकार से एक फॉर्म से दूसरे रूप में जाकर परिवर्तित होती हैं, उस हिसाब से उस प्रोसेस से इनका नामकरण किया गया है। फर्स्ट इग्निस, इग्नियस, जिसे हिंदी में अग्निज चट्टान के नाम से जानते हैं। सेकंड सेडिमेंट्री, जिसे गाद चट्टानों के नाम से हिंदी में जानते हैं। और थर्ड फॉर्मेशन है इसका मेट मेटामॉर्फिक चट्टान, मेटामॉर्फिक रॉक, जो कि रूपांतरित फॉर्म होती है। ये सब हम तीनों को इंडिविजुअली पढ़ेंगे बारीकी से, तो आपको पता चल जाएगा कौन सी चट्टान किस प्रकार से इसका फॉर्मेशन होता है। इनके प्रोसेस के हिसाब से इनका ये नामकरण पड़ता है। अभी हमने जान लिया था चट्टानें क्या होती हैं, किस प्रकार से कहाँ पाई जाती हैं, कहाँ से इनका फॉर्मेशन होता है। अब हम अगली स्लाइड में डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों के लिए आपको स्पेस देते रहते हैं साथियों, और आपसे कहा भी जाता है बार बार में बीच में आप नोट्सों में स्पेस लगा कर रखें या ब्लैंक पेज लगा कर रखें, जिससे आपके कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट आप पढ़ना चाहें या आपने कहीं और पढ़े हों उन्हें भी आप ऐड कर सकें, इनमें अपडेट रह सकें, कुछ नया अपडेट आता है उसको भी इसमें ऐड कर सकें। तो फर्स्ट टाइप हम स्टार्ट करते हैं इग्नियस rocks. अभी साथियों थोड़ा अगली नेक्स्ट स्लाइड में हम जानेंगे या फिर नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, अभी थोड़ा कवर कर लेते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो सकती है, क्योंकि इसमें इग्निस इग्निशियस जो अपनी ये rocks है, इग्नियस रॉक, इसके बारे में आपको जानकारी यहाँ पर मिलेगी। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी क्योंकि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। प्राइमरी इसको rocks के नाम से जाना जाता है, जो आजकल पृथ्वी पर नहीं मिलती है, क्योंकि यही फॉर्मेशन होता है जो बाहर ला, लावा या मैग्मा आता है उससे फॉर्म हो जाती है। और किस प्रकार से ये फिर दूसरे फॉर्म में जाती हैं। ये सब डिटेल स्टडी करने वाले हैं हम आने वाली वीडियो में। और इन चट्टानों को इंट्रूसिव, एक्सट्रूसिव इग्निशियस rocks के नाम से भी जाना जाता है। जो अपनी इग्निशियस रॉक है, इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव दो टाइपों में अलग से इसको सब डिवाइड किया जा सकता है। ये क्रिस्टलाइन rocks होती हैं। और अपनी नेक्स्ट अपनी जो rocks आएगी वो आएगी सेडिमेंट्री रॉक। यहाँ पर सेडिमेंट रॉक इसलिए कहा जाता है तो सेडिमेंट या गाद कुछ बहकर आती है, बहुत लंबे समय तक जमी रहती है प्रोसेस से, उसको चेंज कर दिया जाता है, ये वेदर चेंज कर देता है उसको rocks में, तो वो सेडिमेंट्री रॉक हो जाती है। उसके बाद ये फॉर्मेशन हो जाता है। लास्ट अपनी जो चट्टान है मेटामॉर्फिक रॉक स्टडी करने वाले हैं हम, तो वो सब बारीकी से डिटेल में स्टडी करेंगे। बाकी आप में इनमें आप अपडेट कर लें साथियों, बीच बीच में स्पेस है इनकी हिंदी करने के लिए, लेकिन शायद इसमें कुछ मिस्टेक की वजह से या फिर ध्यान न देने की वजह से ये स्पेस रह गया है। तो आप इनको हिंदी लेटर या इंग्लिश लेटर देकर इनका दूसरा नाम जान सकते हैं, इसको समझने के लिए, याद रखने के लिए। उम्मीद करते हैं साथियों आप सीरीज़ एंजॉय कर रहे होंगे। अभी तक जो वीडियो में जानकारी दी है, सीरीज़ में जो भी कुछ बताया गया है उससे रिलेटेड आप हमें सुझाव दे सकते हैं। आपके सुझावों का हमें इंतज़ार रहेगा। आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं, आप चाहें तो कमेंट कर कर हमें अपने सुझाव बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।